अधिकारियों को PPP की वजह से बुज़ूर्गों की रुकी पेंशन को तुरंत बहाल करने के दिये निर्देश प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए गुरुकुल कुरुक्षेत्र में दो दिवसी कारिक्रम का किया गया आयुजन केंद्रिये क्रिशी राज्यमंत्री के लाश चौधरी ने कहा प्राकृतिक खेती समय की मांग विनिश फोगाट विश्र कुष्टी चेंपियन्शिप में दो पदक जीतने वाली बनी पहली भारतिय महिला पहलवान और आज दूरदर्शन के स्थापना दिवस पर केंद्रिये सूचना एवं प्रसारन मंत्री ने देशवासियों को दी शुपकामना है कहा दूरदर्शन ने भारत की बदलती हुई अनवरत यात्रा को किया भी व्यक्त नमस्कार, मैरे तुकोशिक अपसमाचार विस्तार से मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने आज रहतक में जन समवाद कारिक्रम में लोगों की समस्याइं सुनी और अधिकारियों को बुजूर्गों की पेंशन समबंधी समस्याओं का तुरंत समाधान करने के निर्देश दिये मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार पंक्ती में खड़े अंतिम व्यक्ति को सरकारी योजनाओं का लाभ वसुविधा पहुचाने के लिए प्रतिबद्ध है और इसलिए परिवार पहचान पत्र की शुरुवात की गई है मुख्य मंत्री ने कहा कि केवल उन्हीं व्यक्तियों को पेंशन देना बंद किया गया है जो इसके पात्रन नहीं है मुख्य मंत्री ने कहा कि जिन लोगों की pension PPP verification के कारण रुग गई है उसे ततकाल प्रभाव से बहाल किया जाएगा और पिछली pension की अदाईगी भी की जाए पिछली pension कुछ बेनों को जा रही थी लेकन उनके बारे में बता लगा कि कभी विड़ो हुई पिड़ो होने के बाद री मेर्ज हो गई तो री मेर्ज होने के बाद पेंशन नहीं मिलती है उनकी pension फिर भी जा रही थी इसलिए उनको भी कटवाया है कहीं कहीं इंकम के अधार पर और pension काटे गई थी जिनकी यानि एक प्रावधान है कि दो लाख रुपया पती-पतनी की अगर जो 60 वर्षी उपर हो जाते हैं उनकी पती-पतनी की इंकम दो लाख रुपया इससे अधेक है तो उनको pension नहीं लेनी चाहिए फिर भी बहुत बड़ी संख्या में लोग ऐसी pension ले रहे थे कोछ ऐसे थे जो pensioners थे एक्सरिसमें थे उनको भी pension दी जा रही थी वो भी pension लेने के हपदार नहीं है अर्थात पा साथ साथ कटती है जैसे ही किसी की डेथ होती है और परिवार पेचातर में रिश्ट्र हो जाता है तो उसकी pension पहले तो बैंक में जाती रहती थी कई महीने तक बैंक में जाती थी डिस्परस्मेंट नहीं होती थी या डिस्परस्मेंट में भी फरजी मामला जो होता था कि उ प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए गुरुकुल कुरुक्षित्र में दो दिवसीय कारिक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस कारिक्रम में केंद्रिय कृषी राज्यमंत्री कैलाश चौधरी ने विशेश रूप से शिर्कत की। उन्होंने कहा कि प्राकृतिक खेती समय की मांग है और प्राकृतिक खेती करने से किसान खुशाल और रात निर्भर होंगे। इस दोरान NCRT के निदेशक दिने शकलानी ने कहा कि जल्द ही स्कूली शिक्षा में कृषी शिक्षा को भी शामिल किया जाएगा ताकि विद्यार्थी प्राकृतिक खेती के बारे में जान सके। बड़ी महनत करके BSC, MSC के लिए स्लेवस तयार कर दिया है और एक डिपलोमा कोर्स भी तयार कर दिया है। और हमारी जो गुजरात युनिवर्सिटी है उन्होंने तो PhD के छात्रों को प्रवेश भी दे दिया है। तो इतना बड़ाए का विहान है तो इसमें मेरा नमर निवेदन है कि हम सब राष्ट्र हित में, किसान हित में, लोक कल्यान में अपनी सब अंकारों को भूलकर सारे के सारे मिशनरी बन करके प्रधानमंत्री की जी की भावना का हरदय से सम्मान करते हुए प्राकृति किर्शी को देश में बढ़ाएं। तो हम यह चाहते हैं कि उपर की शिक्सा का तो बहुत कम परसेंट है, दो परसेंट भी उच्छे सिक्सा में नहीं पहुंचते हैं, और किर्शी सिक्सा तो मेरे समझे 0.12% के करीब है, मैं यह चाहता हूं कि जो इसकूली सिक्सा 30 करोड बच्चे भारत के इसकूली सिक्सा में ह भारतिय क्रिशी अनुसंधान परिशक के महानेदेशक हिवान्शु पाठक ने कहा कि प्राकृतिक खेती हमारे जीवन से सीधे रूप से जुड़ी हुई है और ICAR किसानों को प्राकृतिक खेती विशेपर विशेश रूप से प्रशिक्षन देने का कार्य कर रहा है जो हमारा परंपरा रही है भारत की संस्कृत में कहा गया है कि जीव जीवनं क्रिशी के साथ जीवन जब तक एक तरी से जुड़ेगा नहीं तब तक ना जीवन का उन्नती हो सकता है और ना ही क्रिशी का और दूसरे जो कि काफी किसान भाई भाई ने हमारे साथ हैं मैं यह भी बताना चाहता हूं कि जल जमीन जलबावू जंगल जानवार और जीवन यह सब एक शुत्र में पांधे होते हैं और जो जमीन मिटी जिसको कहते हैं ज़्यातर लोग समझते हैं कि मिटी तो एक बेजान बस्तू है ऐसा नहीं है बिज्ञान में कहा गया है कि मिटी जो सॉयल जिसको कहते हैं वो एक जिबंत बस्तू है 17 सितंबर से 1 अक्टूबर तक देश भर में स्वच्छिक रक्तदान शिवर लगाए जाएंगे केंद्रिय स्वास्थ्य मंत्राले द्वारा रक्तदान अमरित महुत्सव के नाम से इस अभ्यान की शुरुआत की जाएगी और इसका उदेश ये लोगों में रक्तदान की प्रती जागरुकता पैदा करना है रक्तदान के लिए ये रक्तकोष पोर्टल को भी लॉंच किया गया है लोग पोर्टल के अलावा आरोग्य सेतु एप पर भी रक्तदाता की रूप में पंजीकरन करवा सकते हैं कि जरूरत पढ़ने पर रक्तदान कर सकें किसी भी जरूरत मंद व्यक्ति को रक्त की कमी ना हो इसके लिए स्वेचिक रक्तदाता का एक डाटा तैयार किया जा रहा है जो कि ये रक्तकोष पोर्टल के अलावा आरोग्य सेतु एप पर भी उपलब्ध होगा विनेश फोगाट विश्वकुष्टी चैंपियंशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारती है महिला पहलवान बन गई है विनेश फोगाट ने कल सर्बिया के बेल ग्राद में तिरपन किलोग्राम वर्ग में कान से पदक जीतने के बाद ये उपलब्धी हासिल की इस वर्ष राश्ट्र मंडल खेल की स्वण पदक विजेता विनेश ने मौजुदा यूरोपियन चैंपियन स्वीडन की इमा माम ग्रेन को पराजित किया विनेश ने कौलिफिकेशन दौर में अपने पराजय के बाद शांधार वापसी की आज दूरदर्शन का स्थापना दिवस है 15 सितंबर 1969 को ततकालेन राश्ट्रपती राजिंदर प्रसाग में भारत के सार्वजनिक सिवा प्रसारक दूरदर्शन को शुरू किया उस दौरान दूरदर्शन सपताह में दो बार सामाजिक शिक्षा कारिक्रमों का प्रसारण करता था और 1965 में इसे एक सेवा का रूप दे दिया गया क्रिशिप्रधान देश होने के कारण किसानों से संबंधित कारिक्रम क्रिशिदर्शन का 26 जन्वरी 1967 को प्रसारण आरंभ हुआ ये डीडी पर प्रसारित होने वाला पहला कारिक्रम था 1982 में रंगीन टेलिविजन आने के बाद लोगों का रुझान दूरधर्शन की ओर अधिक बढ़ गया हम लोग बुनियाद, नुकड, रामायन, महाभारत जैसे कारिक्रमों ने दूरधर्शन की लोकप्रियता को आसमान की उंचाईउं तक पहुँँचाया केंद्रिय सूचनाईवं प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकुर ने दूरधर्शन के स्थापना दिवस पर देश्वासियों को शुबकाम नाएं देते हुए कहा कि दूरधर्शन का स्थापना दिवस एक महत्तो पून अवसर है दश्कों से दूरधर्शन ने भारत की बदलती हुई अन्वरत यात्रा को अभिव्यक्त किया है और दूरधर्शन का अभिलेखागार हमारे सम्रध इतिहास का खजाना है आमबाला छामनी के नागरिक अस्पताल में कोरोना संक्रमन से बचाव के लिए टीका करण शिविर लगाया गया आमबाला छामनी सिविल अस्पताल में नोडल अधिकारी डॉक्टर चितरा शर्मा ने बताया कि प्रदेश में लंबे समय से सभलता पूर्वक कोविड टीका करण अभियान चलाय जा रहा है और प्रदेशवा से इसका लाब ले रहे है उन्होंने कहा कि स्वास्थे विभाग द्वारा लोगों को बूस्टर डोस लगवाने के लिए जागरोक और प्रोतसाहित किया जा रहा है अच्छे तरह से सबके प्रयासों से बहुत बढ़िया चल रहा है और जैसे कि सब जानते हैं कि देश में 215 करोड से जादा इंजेक्शन लग चुके हैं अब ये कारेकरम अभी भी हमारे हॉस्पिटल में 313 नंबर कमरा IPD ब्लॉक में चल रहा है और जिन जिन लोगों से के भी रह गए हैं जिनको चाय बच्चे हैं बुजूर्ग हैं जिनकी बूस्टर डोस रहा गई है या जिनोंने बिल्कुल भी कोई इम्मुनाजेशन नहीं ली है वो जब मर्जी आकर अपना टीका करने हैं सफलता पूरो के सकते हैं बुस्टर डोस लगवाने आये नागरिकों ने कहा कि कुरोना से बचाओ के लिए टीका लगवाना बेहत जरूरी है और लोगों को टीका करण करवा कर खुद को और अन्य लोगों को सुरक्षित करना चाहिए बुस्टर डोस लगवाने हैं आप सब से अपी लेगी आप सब कुरोना से फाइट के लिए बुस्टर डोस लगवा है आप सावाकियती देने बाद होगवा है मैं तो ये पिसली वार मेरे को जब ओविड बहुत दिक्कत पड़ी गया था तो आपको भी ऐसा ना हो इसलिए अपने मिसिज जरुआ रहा हैं अब बच्चे चोटे हैं अब बच्चे अंडर चोटे हैं इसलिए उनको बादने होगए जब देज हो जाएगा और अपने मिस आज इंजीनियर्स डे हैं प्रधान मंतरी नरेद्र मूदी ने इंजीनियर्स दिवस के शुपकामनाईं देते हुए कहा कि हमारा देश धन्य है कि हमारे पास कुशल और प्रतिभार शाले इंजीनियर्स हैं जो राश्टर निर्माण में योगदान दे रहे हैं उन्होंने क कि हमारे सरकार नए इंजीनियरिंग कॉलेजों के निर्माण सहित इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए बुनियादी धांचे को बढ़ाने के लिए काम कर रही हैं। देश के पिछडे जिलों की सूची में शामिल प्रदेश के नूह जिले की दशा वदिशा बदलनी के लिए केंद्र और राज्य सरकार मिलकर प्रयास कर रही है नीती आयोक की सूची में शामिल जिलों में नूह जिला 22 में स्थान पर है उपायुक्त जैकुमार ने कहा कि क्रिशिब आगवानी और जल संसाधनों के क्षित्र में सभी विभागों के सयुक्त प्रयासों से जिले की रैंकिंग में लगातार सुधार हो रहा है जिला परियोजना अधिकारी ने कहा कि महिला एवं बालविकास विभाग द्वारा महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ में सुधार के भी लगातार प्रयास जारी है क्रिशी अधिकारी ने बताया कि जिले में बड़ी बदलाव हुए हैं और सिचाई की नई तकनीक अपनाने के बहतर परिणाम सामने आ रहे हैं हैं उन्होंने बताया कि किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए किसानों के समूह बनाए जा रहे हैं किसानों ने कहा कि खेती की नई तकनीक अपनाने से वे खुशाल हुए हैं और सभी किसान मतलब यह चाहते भी हैं बाग लगवाने की कोशिज भी करते हैं और इंशाला वो लगवाएंगे भी और हम बहुत बड़े हमें पूरी उमीद है कि इस भाग वाने से हमारी किसानों की आमन्द केई गुना फाल तो हो जाएगी मुख्यमंत्रे मनोहर लाल ने कलचंडिगर में सतत विकास के संबंध में आयुजित बैठक या ध्यक्षता की बैठक में मुख्यमंत्रे ने अधिकारियों को सभी विभाग रैंकिंग में सुधार करने के लिए मापदंडों के अनुसार कारे करने के निर्देश दिये ताके सतत विकास लक्ष हर्याना 2030 को हासिल किया जा सके उन्होंने कहा कि प्रतेक जिले में उपायुक्तों के साथ प्रशासने कधिकारियों की भी तैनाती की जाए जो हर माह सतत विकास के लक्ष की समीक्षा करें और उसकी रिपोर्ट सरकार को भीजें मुख्य मंत्री ने कहा कि हर्याना देश का पहला राज्य है जिसने सतत विकास लक्ष को हासिल करने के लिए जिलास्तर पर क्रम सूची तैयार की है इसमें सभी जिलों का प्रदर्शन के आधार पर आंकलन किया जा रहा है अंतमेस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर मुख्य मंत्री मनुहर लाल ने रोह तक में जन समवाद कारिक्रम में आमजन की सुनी समस्याएं अधिकारियों को PPP की वजह से बुजूर्गों की रुकी पैंशन को तुरंत बहाल करने के दिये निर्देश प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए गुरुकुल कुरुक्षेत्र में दो दिवसिय कारिक्रम का किया गया आयोजन केंद्रिये क्रिशी राजी मंत्री कैलाश चौधरी ने कहा प्राकृतिक खेती समय की मांग विनेश पोगाट विश्व कुष्टी चैंपियंशिप में दो पदक जीतने वाली बनी पहली भारतिय महिला पहलवान और आज दूर दर्शन के स्थापना दिवस पर केंद्रिये सूचना एवं प्रसारन मंत्री ने देशवासियों को दी शुप कामनाए कहा दूर दर्शन ने भारत के बदलती हुई अनवरत यात्रा को किया अभिव्यक्त समाचारों में आज उतना ही नमस्कार